Hello friends, welcome to YouTube channel 4apki Success. Good evening. चलिए तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं plant tissue के बारे में, यानी कि पादप उत्तक के बारे में। इससे पिछले वीडियो में हमने animal tissue के बारे में पढ़ा था और आज यहाँ पर हम plant tissue के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। देखिए यहाँ से पहले हम इसको थ्योरी के माध्यम से अच्छे से समझेंगे, पढ़ेंगे, उसके बाद में थ्योरी कंप्लीट होते ही इसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जो आपकी पिछले एग्जाम में बार बार रिपीट हुए हैं और आने वाले एग्जाम के लिए भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, तो उन सभी क्वेश्चंस को हम सोल्व करेंगे थ्योरी कंप्लीट होते ही। तो देखिए यहाँ से आपको एक भी टॉपिक, एक भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है, क्योंकि यहाँ से आपको दो से तीन क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं plant tissue से। तो आपको रेगुलर क्लास में बने रहना है, ओके। और ये वाली पीडीएफ आपको टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेनी है। टेलीग्राम की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो वहाँ से जाकर के इसको ज्वाइन कर लेना है और पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है ताकि आप फिर से इसको रिवाइज कर सकें, ओके। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे कि plant tissue होता क्या है, पादप उत्तक क्या होता है। तो देखिए कोशिकाओं का ऐसा समूह है जिसमें उत्पत्ति, कार्य, संरचना कैसी हो, समान होती है, तो क्या कहलाते हैं, पादप उत्तक कहलाते हैं, plant tissue कहलाते हैं, जिसमें उत्पत्ति, कार्य और संरचना समान होती है। उत्तक के कोशिकाओं के विभाजन क्षमता के आधार पर जो उत्तक हैं यानी कि पादप उत्तक हैं, उनको दो टाइप्स में यहाँ पर डिवाइड किया गया है। फर्स्ट यहाँ पर है विभाजोत्की उत्तक यानी कि मेरिस्मेटिक टिश्यू और सेकंड है स्थायी उत्तक यानी कि परमानेंट टिश्यू। तो plant tissue को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ओके। अब आगे देखते हैं आपका जो विभाजोत्की उत्तक है यानी कि मेरिस्मेटिक टिश्यू है, इसको भी आगे पार्ट्स में डिवाइड किया गया है और स्थायी उत्तक को भी आगे पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो विभाजोत्की उत्तक है यानी कि मेरिस्मेटिक टिश्यू है, इसको फिर से तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट यहाँ पर है शीर्षस्थ विभाजोत्की यानी कि एपिकल मेरिस्मेटिक, सेकंड यहाँ पर है पार्श्वीय विभाजोत्की यानी कि लेटरल मेरिस्मेटिक और थर्ड है अंतर्वेशी विभाजोत्की यानी कि इंटरकैलरी मेरिस्मेटिक। तो इन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सेकंड यहाँ पर आपका है स्थायी उत्तक यानी कि परमानेंट टिश्यू। परमानेंट टिश्यू को भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, सरल उत्तक और दूसरा है जटिल उत्तक यानी कि कॉम्प्लेक्स टिश्यू। अब यहाँ पर आपका जो सरल स्थायी उत्तक है इसको फिर से तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है मृदु उत्तक, सेकंड है स्थूल कोण उत्तक और थर्ड यहाँ पर है दृढ़ उत्तक। उसके बाद में जो जटिल उत्तक है, कॉम्प्लेक्स टिश्यू है, उसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जाइलम और फ्लोएम। तो देखिए इन सभी को यहाँ पर हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में, ओके। तो चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे विभाजोत्की उत्तक के बारे में यानी कि मेरिस्मेटिक टिश्यू के बारे में यहाँ पर हम सबसे पहले पढ़ेंगे, उसके बाद में स्थायी उत्तक की हम बात करेंगे, ओके। तो चलिए यहाँ पर चलते हैं नेक्स्ट।
तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे विभाजोत्की उत्तक के बारे में। तो देखिए ये होता क्या है, मेरिस्मेटिक टिश्यू क्या होता है? तो ऐसी कोशिकाओं का समूह होता है जिसमें बार बार सूत्री विभाजन करने की क्षमता पाई जाती है। किसमें? मेरिस्मेटिक टिश्यू में। और देखिए यह टिश्यू प्लांट के अंगों की वृद्धि के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, उत्तरदायी होता है। किसकी? प्लांट की जो अंगों की वृद्धि होती है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन सा होता है? तो ये होता है मेरिस्मेटिक टिश्यू। पौधों का बढ़ने वाले भाग को मेरिस्टेम कहते हैं। इसकी भित्ति सेलुलोज की बनी होती है और जो विभाजोत्की उत्तक है वो तीन प्रकार का होता है। फर्स्ट आपका है शीर्षस्थ, सेकंड यहाँ पर है पार्श्वस्थ और यहाँ पर थर्ड आपका है अंतर्वेशी यानी कि एपिकल, लेटरल और इंटरकैलरी। तो यहाँ पर तीनों पार्ट्स को हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे एपिकल इसमें मेरिस्मेटिक के बारे में। ओके, तो चलिए देखते हैं आगे। तो फर्स्ट यहाँ पर आपका आता है कौन सा? शीर्षस्थ विभाजोत्की उत्तक। तो देखिए यह उत्तक जड़ एवं तने के शीर्ष भाग में उपस्थित होता है। यह उत्तक लंबाई में वृद्धि करता है। क्या करता है? पौधे की लंबाई में यह वृद्धि करता है, एपिकल मेरिस्टेम टिश्यू। और देखिए इससे पौधे में प्राथमिक वृद्धि होती है। सेकंड यहाँ पर आपका है पार्श्वस्थ विभाजोत्की उत्तक यानी कि लेटरल मेरिस्टेम। तो देखिए यह उत्तक जड़ तथा तने के पार्श्व भाग में पाया जाता है और संवहन ऊतकों के कारण तने की वृद्धि में क्या होता है, यानी कि जो चौड़ाई होती है तने की उसमें क्या करता है, वृद्धि करता है। पार्श्वस्थ विभाजोत्की उत्तक की द्वितीय यानी कि द्वितीय विभाजोत्की इसको कहा जाता है, किसको? लेटरल मेरिस्टेम को। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। थर्ड यहाँ पर आपका है कौन सा? अंतर्वेशी विभाजोत्की उत्तक यानी कि इंटरकैलरी मेरिस्टेम। तो देखिए यह उत्तक स्थायी उत्तक के बीच बीच में पाया जाता है। यह पत्तियों के आधार में या टहनी के पर्व के दोनों ओर पाए जाते हैं। इसमें विभाजन होने से जड़ तथा तने में वृद्धि होती है। क्या होती है? इसमें क्या होता है? विभाजन होता है, इस उत्तक में विभाजन होता है जिससे जड़ और तने के अंदर वृद्धि होती है। तो ये हमने यहाँ पर बात की है किसके बारे में? आपकी विभाजोत्की उत्तक के बारे में। सेकंड यहाँ पर हम देखेंगे स्थायी उत्तक यानी कि परमानेंट टिश्यू के बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो देखिए क्या होते हैं परमानेंट टिश्यू? तो वे उत्तक जिनमें विभाजन की क्षमता नहीं पाई जाती है स्थायी उत्तक कहलाते हैं। कौन से? जिनमें विभाजन की क्षमता नहीं होती है, विभाजन नहीं करते हैं, उनको परमानेंट टिश्यू कहते हैं। कोशिका का रूप एवं आकार निश्चित होता है किसमें? स्थायी उत्तक में जो कोशिका होती है, सेल होती है, उसका आकार और रूप निश्चित होता है, चेंज नहीं होता है। चलिए देखते हैं। तो देखिए आपका जो परमानेंट टिश्यू होता है, स्थायी उत्तक होता है, वो कितने प्रकार का होता है? तो देखिए यह संरचना के आधार पर दो टाइप्स का होता है, दो प्रकार का होता है। फर्स्ट यहाँ पर है सरल स्थायी उत्तक यानी कि सिंपल परमानेंट टिश्यू और सेकंड यहाँ पर है कॉम्प्लेक्स टिश्यू यानी कि जटिल उत्तक। तो ये दो प्रकार का होता है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे सरल स्थायी उत्तक यानी कि सिंपल परमानेंट टिश्यू के बारे में।
तो देखिए अगर परमानेंट टिश्यू एक ही प्रकार की सेल से बने होते हैं तो इसे सिंपल टिश्यू कहते हैं। जो आपके परमानेंट स्थायी ऊतक जो होते हैं वो अगर एक ही सेल से बने हो तो उनको क्या बोलते हैं, सिंपल परमानेंट टिश्यू उनको कहा जाता है। और ये तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? ये तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट यहाँ पर है मृदु ऊतक, सेकंड यहाँ पर है स्थूल कोण ऊतक और थर्ड है दृढ़ ऊतक। तो चलिए इन तीनों टाइप्स को यहाँ पर अच्छे से हम पढ़ते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपका आता है कौन सा, मृदु ऊतक, यानी कि पेरेन्काइमा। क्या बोलते हैं इसको? पेरेन्काइमा कहा जाता है, मृदु ऊतक होता है। तो देखिए ये अत्यंत सरल प्रकार का स्थायी ऊतक होता है पेरेन्काइमा। यह ऊतक की कोशिकाएं जीवित, गोलाकार, अंडाकार, बहुभुजी या अनियमाकार होती है। किसमें? मृदु ऊतक की जो कोशिकाएं होती हैं वो जीवित होती हैं, गोलाकार होती हैं, अंडाकार होती हैं, बहुभुजी होती हैं या फिर अनियमित आकार की होती हैं। और ये देखिए कहाँ पर पाई जाती हैं, तो यह नए तने, जड़ एवं पत्तियों के एपिडर्मिस या कोर्टेक्स में पाया जाता है। कौन सा? मृदु ऊतक। सेकंड यहाँ पर आपका है कौन सा कि देखिए जो मृदु ऊतक होता है उसके कार्य क्या होता है, क्या काम करता है मृदु ऊतक? तो देखिए पौधे के हरे भागों में खासकर पत्तियों में यह भोजन का निर्माण करता है। कौन सा? मृदु ऊतक। यह ऊतक संचित क्षेत्र में भोजन का संचय करता है। यह उत्सर्जित पदार्थों जैसे गोंद, रेजिन, टैनिन आदि को भी संचित करता है। कौन सा? आपका मृदु ऊतक पेरेन्काइमा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सेकंड यहाँ पर आपका आता है कौन सा? स्थूल कोण ऊतक, और इसको क्या बोलते हैं? कोलेनकाइमा इसको कहा जाता है। स्थूल यानी जो स्थूल कोण ऊतक है उसको। अब देखिए इस ऊतक की कोशिकाएं कैसी होती हैं, तो केंद्र युक्त, लंबी या अंडाकार या बहुभुजी और जीवित तथा रसधानी युक्त होती हैं। जो स्थूल कोण ऊतक है उसकी कोशिकाएं कैसी होती हैं? केंद्र युक्त होते हैं, केंद्र पाया जाता है, लंबी या अंडाकार या बहुभुजी, जीवित तथा रसधानी युक्त ये होती हैं। ओके, अब देखिए यह ऊतक पौधे के नए भागों में पाया जाता है। कौन सा? स्थूल कोण ऊतक आपका कोलेनकाइमा है जो है वो पौधे के नए भागों में पाया जाता है। यह तने के एपिडर्मिस के नीचे पर्णवृंत, पुष्पवृंत और पुष्पावली वृंत में पाया जाता है। कौन सा आपका? कोलेनकाइमा। ओके, अब यहाँ पर देखिए स्थूल कोण ऊतक के कार्य क्या है, यानी कि ये क्या काम करता है। तो यह पौधों को यांत्रिक सहायता प्रदान करता है। जब इनमें हरित लवक पाया जाता है तब यह भोजन का निर्माण करते हैं। चलिए गाइस आगे देखते हैं। थर्ड यहाँ पर आपका टाइप आता है कौन सा? दृढ़ उत्तक, यानी कि स्क्लेरेन्काइमा। क्या बोलते हैं इसको? स्क्लेरेन्काइमा इसको बोलते हैं, दृढ़ उत्तक होता है। तो देखिए इस उत्तक की कोशिकाएं मृत, लंबी, संकरी तथा दोनों सिरों पर नकुली होती हैं। कौन सी? दृढ़ उत्तक की कोशिकाएं कैसी होती हैं? मृत होती हैं। जिन पौधों से रेशा यानी उत्पन्न होता है, कौन से पौधे जिनसे रेशा उत्पन्न यानी कि फाइबर उत्पन्न होता प्राप्त होता है, उसमें यह उत्तक प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, क्योंकि इसकी जो कोशिकाएं होती है वो कैसी होती हैं, मृत कोशिकाएं होती हैं। तो ये आपका होता है दृढ़ उत्तक। अब चलिए इसके कार्य देखते हैं कि इसके क्या क्या काम है। तो देखिए ये पौधों को यांत्रिक सहारा देता है, यानी कि यांत्रिक सहायता प्रदान करता है। यह पौधों के आंतरिक भागों की रक्षा करता है। पौधों के बाह्य परतों में यह रक्षात्मक उत्तक के रूप में कार्य करता है और यह पौधों को सामर्थ्य, दृढ़ता एवं लचीलापन प्रदान करता है। कौन सा आपका दृढ़ उत्तक यानी कि स्क्लेरेन्काइमा। तो ये हमने यहाँ पर बात की है किसके बारे में, आपकी स्थायी उत्तक के बारे में, परमानेंट टिश्यू के बारे में। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आप आता है कौन सा, जटिल उत्तक यानी कि कॉम्प्लेक्स टिश्यू। तो इससे पहले हमने बात कर ली थी किसके बारे में, सरल स्थायी उत्तक के बारे में बात की थी। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कॉम्प्लेक्स टिश्यू के बारे में। तो देखिए दो या दो से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से बने उत्तक जटिल स्थायी उत्तक कहलाते हैं। ये एक इकाई के रूप में एक साथ कार्य करती हैं। ये जल, खनिज लवणों तथा खाद्य पदार्थों के पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाते हैं। कौन से आपके जटिल उत्तक यानी कि कॉम्प्लेक्स टिश्यू। अब देखिए जो जटिल उत्तक होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। फर्स्ट यहाँ पर आपका है जाइलम और सेकंड है फ्लोएम। तो चलिए इन दोनों को अच्छे से हम डिस्कस करते हैं डिस्कस करते हैं कि जाइलम क्या होता है और फ्लोएम क्या होता है, इनके कार्य क्या क्या होते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे जाइलम के बारे में। तो देखिए यह उत्तक पौधों के जड़, तना एवं पत्तियों में पाया जाता है। कौन सा? जाइलम। इसे चालन उत्तक भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? चालन उत्तक कहा जाता है और ये पौधे के जड़, तना एवं पत्तियों में पाया जाता है। अब देखिए यह विभिन्न प्रकार के तत्वों से मिलकर बना होता है। इसके कौन कौन से पार्ट्स होते हैं जाइलम के? तो देखिए ये होती हैं वाहिनिकाएं, वाहिकाएं, जाइलम तंतु और जाइलम उत्तक। ये तीन पार्ट्स इसके होते हैं किसके? जाइलम की। ओके, अब देखिए जाइलम करता क्या है, इसका काम क्या होता है? तो जाइलम जो होता है वो क्या करता है, पानी का वहन करता है, संवहन करता है इसका, पानी का। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है फ्लोएम। तो देखिए जाइलम की भांति फ्लोएम भी पौधे की जड़ तथा तना एवं पत्तियों में पाया जाता है। कौन सा? आपका जो जाइलम होता है उसी तरह जो फ्लोएम है वो भी पौधों की जड़, तना एवं पत्तियों में पाया जाता है। यह पत्तियों द्वारा भो, तैयार भोजन पदार्थ के यानी कि जो पदार्थ होते हैं उनको पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। कौन सा? फ्लोएम। तो आपको याद रखना है जाइलम क्या करता है, जाइलम से जल हो जाएगा, फ्लोएम से फल यानी कि जो भी भोजन होता है वो सब हो जाएगा। तो जाइलम जो होता है वो पानी का संवहन करता है और जो फ्लोएम होता है वो जो भी भोजन बनता है, खाना बनता है पत्तियों में, तो उनको पौधे के सभी भागों में पहुंचाता है। तो ये दोनों के काम आपको याद रखना है, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है।
तो देखिए अब फ्लोएम जो होता है उसके कौन कौन से पार्ट्स हैं, वो कौन कौन से तत्वों से मिलकर बना होता है। तो देखिए इसके भी चार पार्ट्स होते हैं, चालनी नलिकाएं, सेकंड है सह कोशिकाएं, थर्ड यहाँ पर है फ्लोएम तंतु और फोर्थ यहाँ पर है फ्लोएम मृदुत्तक। तो इन इसके भी चार पार्ट्स होते हैं किसके, फ्लोएम उत्तक की। तो अब यहाँ पर हमने ये बात की है किसके बारे में, स्थायी उत्तक के बारे में यहाँ पर हम बात कर ली है। सरल स्थायी उत्तक और जटिल स्थायी उत्तक की यहाँ की हमने पूरा डिस्कस कर लिया है। तो देखिए आज का वीडियो यहीं पर कंप्लीट होता है। और देखिए कल के इस वीडियो में हम इसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आपके पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं बार बार और आने वाले एग्जाम के लिए भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो उन क्वेश्चंस को हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो आप अच्छे से इस टॉपिक को पढ़ के आना, अच्छे से समझ के आना। कल यहाँ पर हम क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.